ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। भाजपा और संघ अपनी विचारधारा को अवाम के जहन में पैवस्त करने का काम अंजाम दे रही है। वही अब देर से ही सही कांग्रेस भी देश में सेक्युलर विचारधारा सोच फिक्र बरकरार रखने की कोशिश कर रही है, पर नाथूराम गोडसे और दामोदर सावरकर पर किताबों के मजमून पर तनाजा खड़ा हुआ है जो फिलहाल जेर बहस है। भोपाल में कांग्रेस सेवा दल की जानिब से तरबियती कैंप का एहतमाम किया गया था और तकरीबन दस दिन चलता रहा, जिसमें भाजपा संघ और संघी विचारधारा मुल्क के लिए किस कदर खतरनाक है इस पर नौजवानों को समझाया गया। जहां एक तरफ नाथूराम गोडसे सावरकर भाजपा के लिए हिंदुत्व के कायद के तौर पर देखा जा रहा है और शायद यही वजह रही होगी कि साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने लोकसभा में कहा कि नाथूराम गोडसे देशभक्त था,तारीख में कुछ वाकिये दर्ज है और इन वाकियात को तब्दील करने की कोशिश भाजपा की जानिब से की जा रही है। लिहाजा एक और तारीखी सच्चाई को मंजर आम पर लाने के बाद भाजपा और संघी सोच फिक्र के लोगों में बेचैनी पाई गई। शायद एक तरह से कांग्रेस की तरफ से इकदाम ही कहा गया, क्योंकि मौजूदा हालात में सिर्फ झूठ ही बिक रहा है और सच्चाई की कोई कीमत नहीं। लिहाजा नाथूराम गोडसे और सावरकर के बीच जिस्मानी ताल्लुकात थे और ये दोनों हम जिनसी थे, यानी समलैंगिक थे, ऐसा तारीखी किताबों का हवाला देते हुए कहा गया। कांग्रेस सेवा दल के तरबियती कैंप में किताबों को तकसीम किया गया, जिसमें खासकर वीर सावरकर कितने वीर में डोमिनिक लेपिक और लैरी कॉलिंस की किताब फ्रीडम एट मिडनाइट के हवाले से दावा किया गया है कि वीर सावरकर और नाथूराम गोडसे के आपस में जिस्मानी ताल्लुकात थे और ख़ासकर भारतीय माशरे में इसे बड़ी हिकारत से देखा जाता है, जबकि अदालत ने इसे मंजूरी तो दे दी है पर सावरकर के पोते आज भी हयात में है। इन्होंने इस पर ऐतराज जताया और नाथूराम गोडसे सावरकर के जिस्मानी ताल्लुकात झूठ होने की बात कही। किताबों में शाया मजमून पर पोते रंजीत सावरकर ने वजीर आला उद्धव ठाकरे से मुलाकात करने की कोशिश की, पर इन्हें उद्धव ठाकरे नहीं मिले और फोन पर बात करना मुनासिब भी नहीं समझा। कांग्रेस ने अपनी सफाई में कहा कि कांग्रेस सेवा दल की जानिब से भोपाल में दस दिन तरबियती कैंप रखा गया था और यहाँ तारीखी जानकारी मुहैया करने की कोशिश की गई। फ्रीडम एट मिडनाइट में दा-, दामोदर सावरकर किस तरह अंग्रेजों से मिले हुए थे ये लिखा गया है। जब पूरा मुल्क से अंग्रेजों के खिलाफ जंग कर रहा था, देश में अंग्रेजों की गुलामी के खिलाफ हर घर में स्वतंत्रता और आज़ादी का जज्बा पैवस्त किया गया था, तब दामोदर सावरकर अंग्रेजों के मुखबिर बने हुए थे। ना सिर्फ मुखबिर थे बल्कि मुजाहिद आज़ादी की ख़बरों को अंग्रेज़ों तक पहुंचाते थे, यह भी उनका इल्ज़ाम रहा। यह किताब का एक और दावा यह भी है कि जिस गाय को मौजूदा हुकूमत गोमाता या मजहबी अहमियत पेश करती है, दामोदर सावरकर ने कभी भी ऐसा नहीं माना, बल्कि इसे माशी तरक्की का सबब बताया। कांग्रेस की जानिब से शाया किताबों पर और इनकी दलीलों पर सख्त एतराज़ जताते हुए कांग्रेस की मजम्मत की। वही कांग्रेस अपनी बात पर कायम है। कांग्रेस कायद पंकज चतुर्वेदी ने कहा, इस मामले में कांग्रेस की सोच वही है जो पूरे मुल्क की है। सावरकर का किरदार वही है जो तारीख में दर्ज किया गया है। पंकज चतुर्वेदी ने आगे कहा कि भले भाजपा सावरकर को वीर कहे, पर सच्चाई यही है कि दामोदर सावरकर अंग्रेजों के चापलूस थे और अपनी रिहाई के लिए ना सिर्फ माफी मांगी बल्कि मुखबिर भी बने, जिसके दस्तावेज आज भी मौजूद हैं। अंग्रेजों से माफी मांगी तभी तो सावरकर जेल से रिहा हुए, ऐसा भी उन्होंने कहा। टू नेशन थ्योरी के हिमायती के तौर पर इन्हें याद किया जाता है। जो भी हो, पर सावरकर गोडसे को लेकर कांग्रेस की जानिब से शाया किताब ने एक बार फिर कांग्रेस और भाजपा को आमने सामने ला खड़ा कर दिया है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।